मैंसर्ब सच्छन दिवारे हैं यहों chemistry teacher तो 11th standard में classification of elements and periodicity of properties periodic table की study करते हुए यह हमारा fourth video है इसमें हम पढ़ेंगे atomic size, factors affecting the atomic size, periodicity of atomic size, shielding effect, screening constant, effective repair charge, etc. तो previous video में बच्चों आपने ध्यान दिया है कि हमने basic classification देख लिया है और पूरी periodic table का arrangement समझ लिया है अब आपको पढ़ना यह है कि जो atomic size है उसके क्या changes आते हैं इसमें आइनिक radius का क्या impact है इन सब बातों को बहुत ध्यान से समझेदा है let's start about the atomic size तो previous video में आपने देखा कि atomic size और atomic radius को study करने के लिए हमें तीन तरह की radius का ग्यान होना चाहिए जो आपको already है कि atomic size या radius तीन तरह की होगी है अब आपको यह समझना है कि यह size का impact periodicity में कैसे होता है कैसे size को हम समझते हैं तो सबसे पहले आपको size पढ़ने के लिए आप structure of atom का radius का फार्मूला 0.5292 n square upon z इस फार्मूले का apply के लिए पहले mathematically आपको समझना easy होगा फिर उसके बार हम theoretically चीजों को समझेगे अगर इस फार्मूले को मैं use करूं तो मैं इसमें concept जो apply करूंगा क्या बच्चों अगर हम प्रियोडिक टेवल में लेप से राइट और अप्टू डावल बढ़ते हैं तो अगर मैं लेट से राइट की ओर जाता हूं और मैं बात करता हूं लेट सेकेंड पीरेट की थार्ट की किसी पीरेट की इस पूरे जितने भी एलिमेंट्स हैं सेकेंड पीरेट में अगर मैं कमूं तो आप जानते हैं लीधिया में बेरेलिया में और ना कार्वन नाइट्रोजन और अक्सीजन फ्लोरीन और नियॉन है तो देखो आप सबसे इंपूरे चीज़ की एंधी सब पूरे पूरे एलिमेंट्स के लिए एंधू कॉंस्टेंट नमबर आप सेंट्स सब के लिए फिक्स्ट हूँगा सेकंड पीरेट है लेकिन जैट इसका 2 है इसका 3 है इसका 3 है इसका 4 है 5 है 6 है 6 जैट अटॉमिक नमबर क्या हो रहा है लगाता है जैट लगाता बढ़दा है आइन कॉंस्टेंट है एन कॉंस्टेंट है बट जैट आलवेज इंग्रीज इत वन यूनिट तो बोलो गया आपको फार्नूला आप में इस्वार ओंजेट गरिज नो रोल पर याने बचा क्या आप इंवर्सनी प्रकोज्ट जैट और जैट लगातार बढ़ता जारा है या radius लगातार घटता जाएगा तो यह लोजिक आपको पहले periodic table में left से right को follow कराना है क्या कि as we move left to right in periodic table number of cells remain constant throughout but the atomic number increases by one unit therefore according to formula r proposonant to n square upon z which is the formula of the radius of size of the atom n constant but z decreases by one unit therefore radius continuously decreases यह रूल बना क्या कि left से right जाने पर period में radius लगातार घटती है तेंसरी लगातार घटती है याने अगर यह lithium का साइज है तो यह beryllium का साइज होगा यह boron का होगा यह carbon का होगा यह nitrogen का होगा oxygen का होगा यह fluorine का होगा तो सबसे यह रहा है यह रहा है यह रहा है यह रहा है कि left से right जाने पर लगातार size decrease होगा घटता है लेकिन neon का size सबसे छोटा की जगह सबसे बड़ा होगा तो inert gases का size सबसे बड़ा होगा तो order में सबसे आगे आएगा फिर alkaline matter बोरान family carbon family nitrogen family oxygen family halogen सबसे नन्ना बुन्ना होगा तो सबसे छोटा size in a period illusion का होता है सबसे बड़ा size in a period inert gas का होता है second rank में alkali metal third rank में alkaline earth metal fourth rank बोरान family nitrogen carbon family nitrogen family oxygen family और सबसे छोटा आपको मालूम है कौन हेलो सबसे आप जब बोलोगे तो बोलोगे order मैं बनाऊगा तो सबसे बड़ा size मिलेगा मुझे inert gas का उससे छोटा मुझे alkaline metal का उससे छोटा alkaline earth metal का उससे छोटा मुझे size मिलेगा सबस्क्राइब तो यह आपके निमार्ड में होना चाहिए कि लेट से राइट जाने पर एस और पी ब्लॉक में बढ़ाई concentrate कर रहे हैं तो यह चेंज आते हैं क्यों ऐसा होता है तो वह आपको मालूम होना चाहिए कि इस mathematical equation के इसाफ से radius or size directly proportional to L है लेकिन एक period के अंदर N number of cell का कोई effect नहीं होता जब number of cell का effect नहीं होता तो उसको आप छोड़िये आपके बोलिए कि R proportional to 1 by Z या R inversely proportional to Z है since in each period atomic number increases by one unit therefore as we move left to right in period in periodic table atomic number increases by one unit therefore size or radius decreases continuously till the halosan halosan तक लगातार खटती जाती है but inert gases are the exceptionally largest size clear रहेगा क्योंकि उनमें होती है क्या wonderful radius तो आप अब यह clear हो गया कि आप period में confused नहीं होगे केवल एक exception है और exceptions जादा question ध्यान रखियेगा exceptions पे ज्यादा ध्यान देना है क्योंकि वहाँ पर आपको experience और memory ही जो रतुती है और वो चीज देरे देरे आपको आईगी अब बाखी तो रूल से भी समझ सकते हैं लेकिन exception वही है जो rule follow ना करें तो जो non follower है उनको समेंटना ज्यादा जरूरी है आगे ध्यान दीजेगा अब आपको period में clear होगा अब आप यहीं चीज अगर group में ना हो तो क्या होगा अच्छो आप बोलोगे as we move up to down जैसे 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 उपर से नीचे आएंगे तो क्या होगा बोले आर उपर से नीचे आने पर आर प्रोपोस्डेंट वैन स्कॉयर पॉन जैड है तो इस फार्डूले के इंसाफ से अगर मैं उपर से नीचे लाएंगे लीधियम का 3 ठीक है ऐसे सोडियम का 11, कोटेसियम का 19, हैना एसोल तो एन नंबर आप सेल बुले हाँ यह सेकेंड पीरेट है, थर्ड पीरेट पैर, फोर्थ पीरेट है, फिप, शिप, सेवन पीरेट है नंबर आपस अब्स बढ़ता है As we move up to down, as we move up to down in period, both number of cell and atomic number increases. Don't know about that. But, but, the increasing effect of number of cell, increasing effect of number of cell is more effective than the increasing effect of atomic number. याने एन का बढ़ना ज्यादा प्रभावी है, as comparison to z. इसलिए इस फार्मूले के हिसाब से, आर प्रोजने ट्वाइन स्वार अपॉन जेट के हिसाब से, एन एफेक्टिव है, इसलिए रेडियस भी लगातार बढ़ती जाती है. लेकिन एक रेगुलर पैटर्न में नहीं बढ़ती है, क्योंकि एन और जेट दोरों का एफेक्ट पढ़ रहा है, रेडियस बढ़ती है, लेकिन और रेगुलर नहीं होता है, जबकि लेट से राइट जाने पर लगातार रेगुलर खरती है. तो आपको बस यह नहीं बनाना है, कि as we move up to down in group, both number of cell and atomic number increases, but the increasing effect of number of cell is more effective than the increasing effect of atomic number. Therefore, according to the formula, atomic size और atomic radius of the elements increases down the group, and there is no any exception. उपर से निचे जाने पर गुट में size लगातार बढ़ता है, और इसका कोई exception नहीं है. अगर आप size पे confirm रहोगे बच्चों, तो इबमान के चलों, कि आपको 80% से ज़्यादा concept size से ही correlated हो जाएंगे, यानि मैं कुछ भी पढ़ाऊंगा को भूम फिर के फिर size पे ही आएगा, इसलिए आप size पे बहुत परफेक्ट रहो, क्योंकि कोई exception नहीं आदा, सिर्फ left to right जाने पर लगातार कट रही है, और बस inert gas exceptionally largest wonder wall radius के कारण टॉप पे आगया है, सबसे आगे, सबसे बढ़ा हो गया है, उपर से नीचे आने पर ऊवही चेंज नहीं है, there is no any exception in the group, but only inert gas is the exception in a period, तो बहुत सरा लोगया हमारे लिए, अब हम clear कर सकते हैं, कि size उपर से नीचे बढ़ता है, increase होता है, left से right रटता है, inert gas इसका exceptional radius होती है, याने अब size की periodicity है, उसमें हम तो ये logic मालूम है, R proportional to N square upon Z, तो हम बोलेंगे, जब left से right हम गए, तो क्या हुआ, N constant रहा, Z लगातार बढ़ता रहा, एक unit, इसलिए R लगातार घटता रहा, और जो घटने का order था, वह हमने कहा, कि लेट अगर हमने second period लिया है, and is equal to two, तो आप बोलोगे के lithium, lithium के बाद beryllium, beryllium के बाद boron, के बाद carbon, के बाद nitrogen, के बाद oxygen, के बाद fluorine, और सबसे बड़ा size हुआ, neon का, similarly आप third period में जाओगे, तो यही order मिलेगा आपको, क्या बोलोगे lithium, के बाद मेंचे कौन है, sodium, sodium से छोटा कौन है, magnesium, magnesium चिस से छोटा कौन है, aluminium, aluminium, aluminium से छोटा, silicon, silicon से छोटा, phosphorus, oxygen से छोटा, oxygen से छोटा, fluorine के नीचे कौन है, chlorine और neon के नीचे कौन है, और गए, याने आप देख रहे हों कि लगातार size left से राइट घटवा है, लेकिन इनरेट गैस का exceptionally largest है, ऊपर से नीचे क्या होता है, तो आप गूते हो N लगातार बढ़ता है, Z लगातार बढ़ता है, बट इंक्रीजिक एफेक्ट आप नमबर अपसे रहे हैं, जैरफोर R लगातार बढ़ता है, याने ऊपर से नीचे साइज कंटिनियसली, इंक्रीजेज गातार बढ़ता है, तो यह बच्चे आपको दिमाग में रखना है, अब अगर आपको ये बाते क्लियर हैं, तो आप कोई भी ओर्डर बता सकते हों, कि हां ये ओर्डर यहां पर लगेगा, और इस ओर्डर के हिसाब से हम चीज़ों को समझ पाइए, क्लियर विच्छों तो यह एटॉमिक साइज में इतना कंसर्ट आपको फालो करना है कुछ भी करके आप इसको क्लियर रखिए अब अगर आपको यह क्लियर है तो जैसे अगर मैं आपसे बोलू कि चलिए आपको गर रेंडम ली चार शाइलिमेंट देरूं और अगुरुका सा कि अलुमिनिया सल्फर सल्फर और फास्पोरस एंड ऑक्सीजन इतने हैं इनका करेक्ट और आप साहिस बनाओ अब यहां पर ऐसे कुस्चिन करने के लिए आपको दिमाग में सबसे पहले पिरियोडिक ग्लासिफिकेशन होना चाहिए इसले मैंने का कोट बगर बनाने से फा केसी हां फूर्थ पीरिड है यहां पर अब हाइस तो फ्लोरीं कांपने पोले से के तो यह थर्ड पिरिट है लोरिंग सब्दें पर हां अरगन का इलियां और करें थर्ड प्रिए ठीक है एलमुनियुं कर बोले हैं यहां पर टायर यहां पर सफर प्राइब यहां यहां नाईटरूस रह यहां यहां आक्सीजर कराएं और यह यह बेरे इलिमेंट्स दिस्क्राइब ह्गा पहले आप इन दोनों में लाट से राइट थेटा है याने यह और आएगा यह सबसे चोटा होना चाहिए लेकिन यह सबसे बड़ा होगा तौर्दन आ गया रहा है यह चलिए पीरिट का गुरूप का ऊपर सीचे बढ़ता है यह सबसे उपर वाला सबसे चोटा फैर उससे बड़ा फैर उससे बढ़ा सबसे चोटे में छोटा क्याने याने आप उनोंगे है फ्लोरी स्मॉलेस्ट दैं ऑसीजें इन में सबसे चोटा कॉन सल्फरख़ॉजखर फासपोरस फेर ऐलमोनियम प्रणथन आरि गैं सबसे चौर्व परुआ सकते हो और किसी को भी संजा सकते हो कि भाई सब्वाइब साइम का यह कारण प्राइब से साइज में अन्हीं होगा रहें हो जending कि ने सब्सक्रक्राइब और HOW और कोई एक्सेप्शन खास है लिए सिर्फ इनर्ड गैस है और उपने को तुम मेरों को लगता है कि आप क्लियर ही रख सकते हो कि मैं इनर्ड गैस को क्लिया रखूंगा तो मेरों कोई दिक्कत नहीं है क्लियर बच्चो चलिए अब अगर आप पीलोडी सीटी और साइस को समझ लें तो आपको इसमें क्या होता है कि जो बुक्स में के हिसाब से यह तो मैंने जो आपको समझा रहे हैं को मैथमेटिकल कंसेट कि मैथमेटिक्स की लैंग्विज में आप कैसे समझाते हैं लेकिन NCRT आप देखोगी तो उनमें कुछ अलग तरीकी से सब्सक्राइब थियोरी में सब्सक्राइब उससे आप और तो नहीं बता सकते हैं और बताना कटीर हो जाएं लेकिन अगर कोई आप से पूचे कि वाई एस लार्जर देन भी या भी इस स्मॉलर देन ए तो फिर आप क्या अब ध्यान लगा के सीखना होगा कि एफेक्टिव नुक्लियर चार्ज और इसका क्या इंपक्ट होता है तो इसको सीखने के लिए अब जरूरी यह हो जाता है कि हम कुछ बातों के ध्यान लगाएं बच्चों अगर मैं आपको यह कमों कि यह अटम है यह नुकलियस है यह अपर मौश है यह अलाल अलाग सेल्समें यह नुकलियस है जहां पर प्रोटान है आपको वालूब तो एलेक्रौन और यह प्रिजेंट प्रोडान के बीच का एट्रेक्शन लगता है सवाबिक बाति अब इस एट्रेक्शन को क्या कहता है तो आप बोलोगे बहुत सारह सो सब्सक्राइब को इस सवा unity अच्छाइफ इस सब्सक्राइब कि क्या होगा रेपल्सर और इस अच्छाइब क्या होनhero और न्यूक्लियर एक्रेक्षण यह जो है यह ब्रॉट तर्फ अब इस पर्टिक्लियर केस्ट जब हम एटम की रेडियस और एटम के फैक्टर्स फिजिकल प्रोपर्टीज को समझा रहे होते हैं तो यहां पर कुछ नए सब्द आते वर्च हो यह कि न्यूक्लियर है तो इफेक्टिब लोग्लियर चार्ज अब यह सब क्या है को देखते हैं यह जो इक्राब और ये त्हां कर देना होके सीलिंग लेकिन आप इनको पढ़ने के पहले एपकंगा ऌधना। कॉन सा फेक्टर अगों कुछ साइज को बढ़ा वाले लिख नुग तो बहुत एसली आप समझ गए गों। यार यह जो एक्ट्रेक्व्पि एक्सन है। कॉन सा गॉलने वाले है फैक्ति अग्लेयर चार्चेया करता है। यह उक्तर्ण को होता है। आओ खीचता है याने उसमें size of atom में कहा करता है contraction करता है तो size लगातार क्या होता है decrease होता है याने effective nuclear charge is a nuclear attraction which so attraction for the electron due to which contraction in size is observed तो आपको logic क्या बनानी होगी effective nuclear charge जैसे जैसे बढ़े बढ़े वैसे-वैसे size घटेगा decrease होता है यह दिवांग बढ़ा है अब आपसे कोई बोले कि यह चोटा है भी बढ़ा है क्यों यह चोटा क्यों है इस पर जोर दे रहा है कुछने वाला तो आप बोलो कि च्छोटा क्यों होता है बोले effective nuclear charge बढ़ गया effective nuclear charge जब बढ़ता है तो छोटा हो जाता है बस अब कोई बोले यार यह क्या है अब या nuclear attraction के बाद यह एलेक्ट्रॉन एड एलेक्ट्रॉन का रिपल्सन इसको क्या कहते है इस इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन को बच्चों हम क्या बोलेगे shielding effect क्या क्यों अभी देखेंगे shielding effect से क्या हो रहा है बुले यार electron और electron का रिपल्सन हो रहा है या इलेक्ट्रॉन फार अभी हो रहे है तो इससे size में क्या हो रहा है बच्चों expansion हो रहा है और रिपल्सन यानि इंटर इलेक्ट्रोनिक रिपल्सन के कारण बढ़ा होता है तो आप यह बोलो कि अच्छा उसे इंटर इलेक्ट्रोनिक रिपल्सन को भंग बोला है सिल्टिंग इफेक्ट जादा होता है तो साइज बड़ा होता है आपके बुक्स में यह लेंगे यह जोटा है वह बड़ा है यह नमबर आप से अधॉमिक नमबर यह सब पूलुगा यह समझाने के लिए और बताने के लिए लेकिन पर्टिकुलर आपसे को बोले कि क्लोरीन क् आपक्सीजन क्यों बड़ा है तो इस पर्टिकुलर आइटम्स को समझाने के लिए आप टर्म्स यूज करोगे एफेक्टिव नुक्लियर चार्ज और सिल्टिंग इफेक्ट अब आपके दिमाग में यह बात पैठा है कि आप पूरी कैमेस्ट्री में नुक्लियर एट्रेक अब उस पर हम फूकस करतें दिमाग लगाते हैं कि आखिर एक्टिव नुक्लियर चार्ज और सिल्टिंग इफेक्ट क्या है वैसे इसको मैथमेटिकली स्वाल करें तो बहुत लंबा चोड़ा फार्मूला बनेगा लेकिन अभी हाल फिनाल आप कोसिस करिए इस कंसेट को सम और इन सेंस में एलेक्ट्रॉन है क्या हो रहा है कि जब कोई नया इलेक्ट्रॉन आउटर्मोस सेल में इंटर करने वाला है क्योंकि पर्टिकुलर किसी एक एक इलेक्ट्रॉन के लिए तो इसका यहां पर देखिए अटॉमिक नंबर कितना वच्चो रूब जैड इसी सोड तो आपको ध्यांगा वहां पर अब होगा है कि öğsalराओ नुकलियए चास्छ क्या एलेवन है औरहें प्लैक्टॉन जो है और इलेक्ट्रोन जो है क्या घर्श करते हैं कि अगर नया आये तो अब इंडिविज्विजूर्ट्रियूशन यंसे एलेक्ट्रॉन बढ़ेगा व कब होती यह स्धी एक क्लास में क्लास तस लोग हैं और सबस्की कई लेकित गयारा लोग वह होग leavag क्या हो कि कम 20 लोग हो पाए तो पर हैड वैली ओर कम होती जाएगी यह होता है तो वेन एलेक्ट्रोन इंटर्ण इंटर्ण इंटर्णिक रिपल्स यह जब एलेक्ट्रोन नूपलियस के अंदर आना चाहता है तो उसी समय बाकी के इलेक्ट्रोन जो नूपलियस के चारों भूम रहे है वो नए इलेक्ट्रोन को रिपल करते हैं इंटर्णिक रिपल्स लगाते हैं इस इंटर्णिक रिपल्स के कारण इलेक्ट्रोन फ्रॉर वे होने की कोसिस करता है यह जो कर रहे ही क्या है यह वो कर रहा है सील्ड क कैसंग जे काम जे ज़ी यह आप यह कहते हो कि उतना ज्यादा इफेक्ट होगा उतना ज्यादा ज्यादा साइज बढ़ेगा इस तरह यह एक्ट्रान करता है यह इस तरह बारा नियुक्रान लग रहा है तो रिजल्टेंट कितना हुआ तो लगा कि क्या इल meant कर रहा है स्वान येंजित को कीच रहा है तो चिनिकलियस के पूरे के पूरे? प्रटा ओन इस समय acaul requires demanda तो युझी का पूरा नियुक्लियर चाज प्रेसं कर रहाया मैंट नोड़ेचा पार्ट सम्दीव इस एक परणज नुप्लिशन आपा इंधिव लिद्ए निंग मैं दो लोगा दली वीप्रयर क कैंसिस्थए मॉलेट नुप्रेसण गजिए था न ह7 कीछ निए एंट्रण्य को अब्सी मधियर शार्ण्यग जोरुए रहा है। सभी तरुड और सलोबकै tres गोराइ रहा है। which causes expansion in size and the shielding effect is directly proposed unto size. But at the same moment, protons or nuclear charge present in the nucleus attract the electron towards itself. But since due to repulsion, most of the force cancel due to inter-electronic repulsion, therefore, at this moment, only a part of nuclear charge is effective to attract the electron towards nucleus. This effective part which is used to attract the electron towards nucleus is termed as effective nuclear charge. Effective nuclear charge causes contraction in size. Therefore, effective nuclear charge is inversely proportional to size. ये बच्चे आफ्के रिमाग में आपको बठाना होगा, कि shielding effect एक लगता है, याने inter-electronic repulsion. Shielding effect जाए हम इसको क्या कहेंगे? Inter-electronic repulsion. ये inter-electronic repulsion क्या है? ये directly proportional to size. ये आपकी books की language है. ये आपके school के teachers ज्यादा तर इस language की यूज़ करते हैं. लेकिन इससे order बनाना कठीन होगा. orders condition में बनाएंगे और orders रानी में लेगों concept याद रख लगा. हाँ, particular दो का compare करना है, तो फिर ये और चीज़ आपको बननी जीए. Similarly, effective nuclear charge जो होता है, वो क्या है? वो nuclear attraction और ये nuclear attraction क्या होगा? directly proportional to contraction याण inversely proportional to size होगा. याद आपके ये कहूं, कि left से right size घट रहा है. तो अभू.